बेकार समझकर फेंकें नहीं। दोस्तों, मैं latif qureshi, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel latif qureshi best gardening. आज हम आपको अखरोट के छिलकों के उपयोग बताने जा रहे हैं। बहुत से लोगों को यह नहीं पता होगा कि अखरोट के छिलके भी हमारे बहुत काम आ सकते हैं। 99.9% लोग अखरोट के छिलकों को फेंक देते हैं। यदि आप इस वीडियो को पूरा देख लेंगे तो आप भी इन छिलकों का इस्तेमाल सीख जाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले एक गुजारिश करना चाहते हैं, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें ताकि वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच जाएं। तो शुरू करते हैं अखरोट के छिलकों के उपयोग या फ़ायदे। दांत पीले हो गए हैं तो अखरोट के छिलकों को जलाकर उसकी राख बना लें और उस राख से अपने दांतों की मसाज करें तो आपके दांत भी मोतियों की तरह चमकेंगे। अक्सर लोगों के दांत पीले पड़ जाते हैं, यदि इस प्रकार उपयोग करेंगे अखरोट के छिलकों का तो वह अपने दांतों को चमका सकते हैं। इसी प्रकार यदि आप इस पाउडर को अपने बालों पर लगा लें और आधे घंटे बाद सादा पानी से धो लें तो आपके बालों में शाइनिंग और चमक आ जाएगी। बर्तनों को साफ या चमकाने के लिए भी अखरोट के छिलके काफ़ी उपयोग किए जा सकते हैं। अखरोट के छिलकों को बारीक कूट लें, पीस लें। इसके बाद आप इससे बर्तनों की घिसाई करें तो यह बिना निशान छोड़े बर्तनों को चमकाने का काम करेंगे। अखरोट के छिलकों का पाउडर सुनारों की दुकान पर सोने और चांदी की पॉलिशिंग के काम लिया जाता है। अखरोट के छिलकों का पाउडर फेस वॉश या स्क्रब बनाने के काम में भी लिया जाता है। यदि किसी के पेट में कीड़े पड़ गए हैं तो अखरोट के छिलके का पाउडर चाय की पत्ती के साथ मिलाकर फक्की मार के आप उसको खा लें तो आपके पेट के कीड़े भी ख़त्म हो जाएंगे। यदि शरीर में आयोडीन की कमी हो रही है तो अखरोट के छिलके का काढ़ा बनाकर नियमित दो से तीन चम्मच पीने से आपके शरीर में आयोडीन की कमी को दूर किया जा सकता है। यह आप अखरोट के उपयोग सुन रहे थे। यदि आप अखरोट खाने से आपको क्या-क्या फ़ायदा हो सकता है वह जानना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो की लिंक दूंगा, आप उस डिस्क्रिप्शन पर जाकर, उस वीडियो की लिंक पर जाकर अखरोट खाने से आपको क्या-क्या बेनिफिट होते हैं और अखरोट किस प्रकार खाना चाहिए और अखरोट कितना खाना चाहिए, यह जानकारी आप मेरे डिस्क्रिप्शन से ले सकते हैं। उम्मीद है अखरोट के छिलकों के फ़ायदे जानकर, उपयोग जानकर आपको अच्छा लगा होगा और अब आप अखरोट के छिलके फेंकें नहीं, उपयोग में ले लें। उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।